विल्कम बैक तो माई यूटूब चनल पेपर हैकर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपका बचा हुआ पोर्शन है कोस्चन नमबर 20 का जो आपका सा और दाचूटा हुआ है उसके बारे में हम बात करेंगे तो आपसे सा पोर्शन पूछ रहा है तेफलान को समझा क्या होता है कैसे बनता इसके यूजिज क्या है इनको आपको बताना ठीक है जितना बताया गया उसको हम डिसकस करेंगे अद्धा में पूछ रहा आपको एपाक्सी रेजिन पर टेपड़ी लिखिए तो टेफलान और एपाक्सी ये दोनों चीज़ें हमें पढ़ने सबसे कि अलग पहले हम बात करते हैं सागी ठीक है जिसमें आपसे पूच रहा है कि टेफलॉन को समझाए के चली पढ़ते है क्या होता है कैसे बनता है कि यह आगे आपका ऐससी खिर कि किसकी बात करेंगा भी टेफलान के बारे में हमें बताएगा ठीक है यह परप्राय प्लवो अथलीन पॉझितर फलोरो अथलीन कि नाम से जानते हैं कि यह आपके फ्लोरीन फिलोरीन योगसील होमोपॉलीमर होता है योगसील होमो पॉलीमर होता है यानि कि यह आगे अपकरिया करता रहता है या एडक्ट आपका होमो पॉलीमर होता है इसको टेटरा फिलोरो एथिलीन को उच्छ दाव के अंतरगत अमोनियम पराक्साइड सलफेट एनेच पूर का होल्टाज ह2O8 के साथ गरम करके बनाया जा जाता है तो इसको किस तरह से बनाया जाता है किस तरह से इसको किया जाता है सबसे पहले कहले ने टेटरा फिलोरो एथिलीन के लेना टेटरा फिलोरो एथिलीन ठीक है जो कि आपका यह हो गया ठीक है टेटरा फिलोरो यानि की चार इसमें फिलोरीन एटम लगे हुए है और के साथ में क्या कर देना इसके साथ में इसको हीट कर देना है ठीक है तो करद वे इसको हीट यह आपका आगया टेट्रा फ्लोरो एथलीन टेट्रा फ्लोरो एथलीन आगया आपका इसके एन मॉलिक्यूल है किसके त्षाइडिन औरो विद्ध करना है यहोगे आपका अमोनियम प्रांक्सी अलप unusus फेड्ट टीन फिर महीं इसके सात में ट्रीट सबीस करना उच दापर और क्या करोद इसको गरम करने पर वोगा गया देखो यह जो आपका carbon double bond carbon और इस पे दो fluorine इस पे भी दो fluorine और इस पे भी आपके दो fluorine इस पे भी इसके molecule कितने आपके पास और एन नमबर आप molecule है जिकरें कैमने इसके और इसके घ्रेहमारा साथ साथ सबस्क्राव इसके तूर करेंगे घ्रbasis की कंडिशन में होगा या क्या होगा यह फ्री रेडिकल की रूप में पहले ब्रेकडाण रेक्डान आपका बना रहेगा तो इसके और इस Yin पर बना रहेगा इसके और इसके वीच में तो अभी आपका free radical दोनों terminate पर आपका present है जो और अगला molecule आएगा ठीक है किसका tetrafluoroathleen का वो आपका दोनों side से इधर से भी और इधर से भी reaction करेगा और यह reaction आपके कब तक चलती रहेगी जब तक की जो आपका tetrafluoroathleen है इनके अणू जब तक खतम ना हो जाए ठीक है यह कहने का मद्दब यह जो आपके free radical है यह पूरी तरह से जब तक कंजूम ना हो जाए खतम ना हो जाए जब तक यह reaction आपकी चलती रहेगी ठीक तो इसको चाहे आप free radical की form में बना सकते हो और चाहे तो आप किस तरह से मॉण कारबन के बीच में बाइबन कारबन के बीच में जो डबल वांड है इसको आप कुछ इस तरह से तोड़ दो तो इस पर कैसा जागा माइनस का इस वाले कारबन का यह वाला कारभन इस वाले carbon से attach हो जागा और bond बना लेगा तो यह एक लंबी स्रंखला आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगी ठीक है तो इन दोनों के बीच में बन गए carbon number 1 2 3 और 4 तो carbon 2 और 3 के बीच में bond बन रहा है तो पहले carbon लिख लो 1 2 3 4 चार carbon है तो carbon number 2 और 3 के बीच में यह आपका bond बर रहा है नया वांड ठीक है और carbon 1 और 2 3 और 4 इनके बीच में जो आपका double bond था वो bond आपके तूट रहे हैं और carbon डोफलोरोन लगए हुए है ढूसरे-कारबन भी आपके तीसरे कारबन पर आपके चौथे कारबन पर वी तो इस तरह से 10मी कारबन पर यहुँद में भी सरंखला का निर्मार कर लेंगे तो यह जो आपका प्रोडुक्त हो गा इसफि को कहते हैं या इसको पॉली कुरre concel के नाम गणते यहुआ टेटरलीन के नाम से पुर जानते हैं तो यह हो गया आपका टेफलॉन ठीक टेफलॉन इसी में हम पढ़ लेते हैं कि आपका जो एपक्सी रेजन होता है क्या होता है उत्तर आपका क्या आगे अद्दा ठीक है एपक्सी रेजन ठीक तो एपक्सी रेजन के बारे में अगर हम बात करें तो गहरा है एपक एपाक्सी रेज़िन को समझाइए तो ईसते बनता है कि यूज को रहें कित्स देज हम याद रखना क्या EPI-GLze-Hydrin तिभा Bysphenol क्या होगा आपका EPI CHLч और क्या होगा Bysphenol A की σंखναन क्रिया NAWK की उपस्थिती में कराने पर EPOXY RAGIN प्राफ्थ होता है किसके क्रिया करा दोगे आप EPI-CL zona हईडरिन लोगे और क्या लोगे आप bisphenol इन दोनों की क्रिया किसकी उपस्तिती में करानी है एने वचकी उपस्तिती में करानी है इनका संगनन करा देना है जो product मिलेगा वो क्या मिलेगा आपका epoxy resin मिलेगा ठीक है क्या मिलेगा epoxy resin तो ये दो नहीं याद रखने है वो आपको आपका याद रखना है एप लोग और बीच फिनॉल इस वाले कार्बन पीच में एक oxygen, दोनों कार्वन से क्या होगा, एक oxygen रिंग बन रही होगी, ठीक है, तो ही होजागे, आपका एपी क्लोर हाइड्रेन, क्या होगे है, यह आपका, एपी क्लोर हाइड्रेन, फिलस किसके साथ में रियक्शन करानी है आपकी, दूसरा क्या है आपका फिनॉल बिस्फिनॉल है यह आपका क्या हो गया यह आपका हो गया बिस्फिनॉल ठीक है यह आपका बिस्फिनॉल और आपका किसकी उपस्तिती होगी स्टोडियम हाइडर आपका ठीक है तो यहाँ पर ले लो आप बिस्फिनॉल यह जो आपका लिखा का dwa हुआ है कि जिसमें धोनों तरह सबस्किक रहेगा एने प्लस सब्सक्न गया इस तरह से तरह से फिर आपका ऑक्सुजन और सोरी यहां पर भी आपका विए बिंजिर रिंग आ जागा इस तरह से और से और सिंगल वांड एने प्लस और ओ मायनस यह आपका आ गया यह इसका इसका बिस फॉस्फिन बिस फिनॉल एका बिस बने इसका इसका इस फिनॉल एका ठीक है अब देखो आए थायों पर ते नंकी जब हमने ने मुँछ के साथमें सिरियक्शन कर दें सकते साथ में एन इस इनए को उएक्स और सिंसमें अपर की स्चिर आपका बुछ लगा होगा ठीक है यह जो आपका इनका फिनॉल गुरुप है याव यह बेंजीन और रिंग है ठीक है एच प्लस आयन को खीच लिया तो क्या आ गया इस पर माइनस तर चार्ज आ गया और जो एने प्लस की फॉर्म में था यह जाकर आपका ऑक्सिजन से लग गया ठीक है तो ओएच के जगह क्या बन गया आपका ओएच बना हुआ है दोनों जगह यह कहां से आया है यह ञskे और ँच माइनस एने प्लस और ँच माइनस तो यह क्या करेगा यहां से एंच पलस को अपने शाथ लेके और एच तू बना लेगा ठीक है और यहांसे क्याऊगर जो एने पलस आपका ये जाके आपका ऑक्सिजन से लग जागा Ġीक है इसी तरह की करिया आपकी यहां प कहते हैं ठीक है तो यह बन गया आपका सहिंगमी छार अब बन गया आपका दुमारा से हमने कहले लिया एपी क्लोर हाइडरिन कहले लिया एपी क्लोर हाइडरिन ठीक है अब इनकी रियक्शन कर देनी है एक एपी क्लोर हाइडरिन है दूसरा क्या है आपका conjugate base है क्योंकि जो आपका क्या था आपका क्या था बिस्फिनॉल ए क्या था बिस्फिनॉल ए की reaction किसके साथ में हो गई आपके base के साथ में हो ठीक है जो कि यह ने उच था और उसने क्या बना लिया conjugate base बना लिया ठीक है किसका बिस्फिनॉल ए का अब बिस्फिनॉल बीच को इस तरह पिक रोजागा ऐसे इसके बीच मेर यह जो Diesel बहर निकल जागा ये और इसका ये न यह भी यहां से बाहर निकल जागा ऑर जो दूसरा आपका दूसरे साड़ आप लग जाए तो पहले साड़ पर क्या हो गा camera ला ठीक है फिर क्या है आपका बेंजीन है छी सीच थ्री और च टूट गया इनके बीच का बॉंड आपका टूट गया तो गया घॉपकर यह होगा और इस रंकला आपका आगे बना लेगा ठीक है तरह एंगा यह बना लेगा इक और सरंखला आपकी आगे बना लेगा यह तो यह वाला बॉंड ब्रेक होगा यह क्या होगा आपका इन जो आपको इसका उप्योग निर्वात फिलास्क बनाने में इसका उप्योग किया जाता है कप बना लो जग बोतल स्विच पिलग वैधत रोधी जाग में होता है तो आपका हो गया अपका है है आपका बात करें ग़ले question की जित ठीक है जो कि आपका एक्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होगा इतने भी कोशन हमें आप पढ़ रहे हैं सभी इंपोर्टेंट कोशन पढ़ रहे हैं आपके लिए ठीक है तो अगर आपको और ज्यादा मेटेरियल चाहिए इस चैनल से इसकी साइट है www.paperhacker.in पर अगर आप जाओगे लॉगन करोगे सर्च करोगे तो बहाँ पर आपको बहुत सारा मेटेरी मिल जाएगा नोट्स मिल जाएंगे आपको जो आपके वीडियो है इनका प्लेलेस्ट मिल जाएगा ठीक है तो यह सब कुछ आपको वहां से प्रोवाइड हो जागा और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो सबसे पहले चैनल को सबस्क्राइब कर दीजी ठीक है बने रही है हमारे साथ मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग शेयर दा वीडियो